आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके प्ले स्टोर से कोई ऐप डाउनलोड या फिर अपडेट नहीं हो रहा है तो ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, तो आइए जानते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, हम प्ले स्टोर को ओपन कर लेते हैं, उसके बाद कोई ऐप डाउनलोड करते हैं तो यहाँ पर वो डाउनलोड नहीं हो रही है और यहाँ पर इस तरह का ये शो हो रहा है। तो ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आपको इसे कैंसिल कर देना है और आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग्स में। उसके बाद आपको थोड़ा नीचे जाना है और आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा मोर सेटिंग्स का। यहाँ पर आपको अपने मोबाइल के ऐप मैनेजर यानी कि ऐप मैनेजमेंट में चले जाना है, तो आप इस पर टच करिए। उसके बाद यहाँ पर ऐप मैनेजर आ जाएगा, तो आपको इस तरह से ऐप मैनेजमेंट पर टच करना है और यहाँ पर आपके सामने आपके मोबाइल में जो भी ऐप्स हैं वो यहाँ पर आ जाएंगी। तो यहाँ पर आपको प्ले स्टोर को ढूंढ लेना है। तो यहाँ पर आप थोड़ा नीचे करेंगे तो आपको यहाँ पर प्ले स्टोर मिल जाएगा और उसके बाद आपको उस पर टच करना है और यहाँ पर आपको स्टोरेज का एक ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप स्टोरेज पर टच करिए और यहाँ पर क्लियर डाटा का एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा, तो आप प्ले स्टोर का क्लियर डाटा कर दीजिए इस तरह से। और क्लियर डाटा करने के बाद यहाँ पर क्लियर कैशे भी हो जाएगा साथ के साथ, तो आपको बैक करना है और यहाँ पर आपको चेक करना है कि अब आपकी ऐप कोई डाउनलोड हो रही है या फिर नहीं। अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है तो आपके मोबाइल में हो सकता है नेटवर्क सेटिंग्स में कुछ दिक्कत हो, तो उसके लिए आपको dual SIM card and mobile network की एक सेटिंग मिल जाएगी, तो आपको इस पर टच करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ये चेक कर लेना है कि आपकी जिस सिम में डाटा है यहाँ पर वो सेलेक्ट है या फिर नहीं। अगर नहीं है तो यहाँ पर कर लीजिए। तो यहाँ पर हमारा सही सेलेक्ट है तो यहाँ पर हम बैक करते हैं। उसके बाद आपको नेटवर्क मोड में सबसे ऊपर वाला ऑप्शन यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको अपने मोबाइल में डाटा रोमिंग को ऑन कर देना है। उसके बाद आप जाइए कैरियर में और यहाँ पर अगर आपका ऑटोमेटिक रजिस्ट्रेशन ऑफ है तो आप इसे ऑन कर लीजिए। तो यहाँ पर हमारा हमारा ऑलरेडी ऑन है, तो इसे बैक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक्सेस पॉइंट नेम मिलेगा यानी कि एपीएन सेटिंग्स, तो आपको इस पर टच करना है। और यहाँ पर हो सकता है आपका एपीएन डिलीट हो गया हो, इसकी वजह से आपका प्ले स्टोर नहीं चल रहा, तो यहाँ पर आपको रीसेट टू डिफ़ॉल्ट पर टच कर देना है और ये रीसेट होने लगेगा। तो उसके बाद आप देख सकते हैं हमारा एपीएन यहाँ पर आ चुका है। तो आपको बैक करना है और यहाँ पर आप चेक कर लीजिए आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई या फिर नहीं। अगर नहीं होती है तो आपको थोड़ा नीचे जाना है और यहाँ पर आपको मोर सेटिंग्स का एक ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको बैकअप एंड रीसेट में जाना है और यहाँ पर आपको रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स कर देना है। इससे आपका कोई डाटा डिलीट नहीं होगा, ना ही कोई ऐप यहाँ पर डिलीट होगा। रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स करने के बाद आपको रीसेट ऑल सेटिंग्स कर देना है। उसके बाद आप अपने फ़ोन में एक बार एरोप्लेन मोड को ऑन कर लीजिए, उसके बाद ऑफ़ कर लीजिए। तो उसके बाद यहाँ पर आप अपने मोबाइल को रीस्टार्ट कर सकते हैं और यहाँ पर आप चेक कर लीजिए कि अब यहाँ पर आपका प्ले स्टोर चलने लगेगा, यानी कि ऐप डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएंगी। तो यहाँ पर स्टार्ट होने में ये थोड़ा टाइम लेगा, तो यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी यहाँ पर प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है और यहाँ पर हमारी ऐप्स डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुकी है। तो इस तरह से आप अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें।